Hello friends, welcome to my channel. आज हम umbrella cut triangle shape kurti की कटिंग और Stitching करेंगे। इसके पहले आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए। तो इसके लिए मैंने थ्री मीटर कॉटन फैब्रिक लिया है। सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है और टॉप पार्ट की लेंथ हमने ली है फिफ्टीन इंच। अभी यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। अब यहीं से हम आर्मोल लेंगे तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ इलेवन पॉइंट फाइव इंच। आपका जो चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, plus two inch margin add कर लेना है। अभी यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ नाइन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर वन इंच ऊपर मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप दे देंगे। अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से आर्मोल का शेप दे देना है। ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेना है इस तरह से। तो मार्किंग हो गई है। नेक की कटिंग हम बाद में करेंगे, तो सबसे पहले हम बैक आर्मोल से कटिंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है। अभी हम इसे ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फोल्ड करेंगे और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी फ्रंट पार्ट को साइड में रखेंगे और बैक पार्ट लेंगे और बैक नेक की कटिंग करेंगे। तो नेक विड्थ में ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप में ले रही हूँ फोर इंच बैक के लिए और राउंड शेप दे देंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने बैक नेक की कटिंग कर ली है। तो ये हमारा बैक का पार्ट है और ये हमारा फ्रंट का पार्ट है। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है और ये फोर फोल्ड हमने लिया है नाइन इंच का। जितना आपका आर्मोल है उससे ढाई से तीन इंच ज़्यादा लेना है। अभी यहाँ ओपन साइड से थ्री इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हम स्लीव्स का शेप देंगे।
और स्लीव्स की लेंथ हमने सिक्सटीन इंच ली है। अब यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सिक्स इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है, अभी हम इसे ओपन करेंगे। यहाँ पर दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद हमें फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो हमने फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की कटिंग कंप्लीट कर ली है। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे तो हमने फैब्रिक को टू फोल्ड करके रखा है। अभी इसको एक कॉर्नर से उठा के हम ट्रायंगल में फोल्ड करेंगे। इस तरह से हमें इसे फोल्ड करना है। तो देखिए हमने इसे फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। तो जो हमने टॉप पार्ट कट किया था इसे हम यहाँ पर रखेंगे। जितने में ये कमर का साइज़ आ रहा है वहाँ तक हम इसे एडजस्ट करेंगे और यहाँ पर हम कमर का निशान लगा लेंगे। अभी टॉप पार्ट को साइड में रखेंगे। अभी हम यहाँ से लेंथ ले लेंगे। तो ये जो लेंथ रहेगी वो हमारी सेंटर में आएगी। तो सेंटर में लेंथ हम लेंगे थर्टी फोर इंच और यहाँ से हम साइड की लेंथ लेंगे। तो साइड की लेंथ मैं ले रही हूँ ट्वेंटी टू इंच। तो इस तरफ हमें ट्वेंटी टू इंच पे मार्क कर लेना है। अभी इन दोनों निशानों को हमें इस तरह से जोड़ देना है तिरछा। तो देखिए इस तरह से ये बॉटम पार्ट की हमने मार्किंग कर ली है। अभी हम इसके यहाँ से और यहाँ से कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने बॉटम पार्ट की कटिंग कर ली है। अभी हम इसे ओपन करेंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमारा बॉटम का पार्ट आएगा और ये दो पार्ट्स है फ्रंट और बैक के। तो इस तरह से ये हमारा बॉटम में ट्रायंगल शेप आएगा। अभी हम Stitching करेंगे तो इसके लिए हमने फ्रंट का पार्ट लिया है। सबसे पहले हम फ्रंट नेक की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए ये हमने फैब्रिक का पीस लिया है, इसे हम फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हम नेक की मार्किंग करेंगे। तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप में ले रही हूँ फोर इंच। अब यहाँ से हम राउंड शेप दे देंगे।
और उसके बाद यहाँ से हम टू इंच पे मार्क करेंगे। अब यहाँ पर हमें राउंड शेप दे देना है, एक सर्कल बनाना है। तो इसके सेंटर पे मार्क करेंगे और यहाँ पर वन इंच पे मार्क करेंगे और एक सर्कल बना लेंगे यहाँ पर और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो हमने इसकी कटिंग कर ली है। अभी साइड से भी डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। तो इस तरह से हमने नेक की कटिंग कर ली है। अभी हम इसे फ्रंट पार्ट में अटैच करेंगे। तो फ्रंट पार्ट को ओपन करेंगे और इसके सेंटर में हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे और उसके बाद इस नेक पैच को हम फ्रंट पार्ट के ऊपर उल्टा रखेंगे। इस तरह से अच्छे से एडजस्ट करते हुए रखना है यहाँ पर। और यहाँ पर हम नेक विड्थ भी चेक कर लेंगे। और यहाँ पर हम पिंस लगा लेंगे जिससे कि सिलाई करते टाइम पे ये हिले ना। और उसके बाद हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। इसके ऊपर, पैच के ऊपर से हम सिलाई लगाएंगे। और ये हमने इस तरह की दो डोरियाँ बनाई हैं दोनों साइड में लगाने के लिए। तो जब हम इसे स्टिच करेंगे तो डोरी को हम इसके अंदर रखेंगे दोनों कॉर्नर पे। और दूसरी डोरी को भी हम इसके अंदर रखेंगे दूसरे कॉर्नर पर और स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमें पैच के ऊपर से ही सिलाई लगा देनी है। तो डोरी को हम इसके अंदर रखेंगे जहाँ पर ये कॉर्नर है और इस तरह से सिलाई लगा देंगे। दूसरे साइड के कॉर्नर पे भी हम दूसरी डोरी को रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अब ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हम कट करेंगे और यहाँ पर छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे।
और उसके बाद इस स्ट्रिप को हम रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। टर्न करके हम इसे अच्छे से प्रेस कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इसे टर्न कर लिया है। तो ये हमारी डोरी भी यहाँ पर अटैच हो गई है। अभी हम यहाँ पर टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो हमने यहाँ पर टॉप स्टिच लगा लिया है। अब इसको रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे और यहाँ पर जो फैब्रिक है इसे हम फोल्ड करते हुए हैंड स्टिच करेंगे। तो इस तरह से ये हमने फ्रंट का नेक रेडी कर लिया है। अभी हम बैक नेक बनाएंगे। तो बैक नेक बनाने के लिए हमने इसी शेप की स्ट्रिप ली है। इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और इस स्ट्रिप को हम रॉन्ग साइड में टर्न करके टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने बैक नेक बना लिया है। बाद में हम यहाँ पर भी हैंड स्टिच करेंगे। और अभी हम फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। अभी स्लीव में हम ये स्ट्रिप अटैच करेंगे और इस स्ट्रिप की जो विड्थ है वो हमने 1.5 इंच ली है। तो स्ट्रिप को हम रॉन्ग साइड से स्टिच करेंगे। तो हमने स्ट्रिप को यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अभी स्ट्रिप को हम सीधी साइड में टर्न करेंगे और यहाँ पर इसे फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो इस तरह से हमने स्लीव्स के बॉटम में स्ट्रिप अटैच कर ली है और दूसरे स्लीव में भी हमने स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। अभी हम शोल्डर पे स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है और इसे स्टिच कर लेना है और इसी तरह से दूसरा स्लीव भी हमें अटैच कर लेना है। तो हमने दोनों साइड की स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अभी हम टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच करेंगे। तो टॉप पार्ट को हमें बॉटम पार्ट के ऊपर उल्टा रख देना है और इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से हम बैक पार्ट को भी स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को स्टिच कर लिया है। उसके बाद इसे उल्टा करके हम दोनों साइड से फिटिंग कर लेंगे और इसके बॉटम में हम डबल फोल्ड कर देंगे इस तरह से ट्रायंगल शेप में।